Hi guys, welcome back to Tridev investment lab. जैसा कि आप जानते हैं, मैं आपके लिए डेली फाइव स्टॉक लेकर आता हूं जिसमें कि आप कम समय में काफ़ी अच्छी अर्निंग कर सकते हैं। तो ये सारे स्टॉक्स में आपको चार्ट पे कंफर्मेशन क्लियर करता हूं और एनालाइज के साथ और आपको टारगेट के साथ आपको बताता हूं कि आप अगले दिन कौन से प्राइस पे इस शेयर को बाई कर सकते हैं और इसके टारगेट्स क्या हो सकते हैं। तो सारी कंफर्मेशन के लिए आप वीडियो में एंड तक बने रहें और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और नए नोटिफिकेशन के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। चलिए डायरेक्टली मैं आपको चार्ट पर लेकर चलता हूँ और आपको कंफर्म कराता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने आपके सामने जो है कैस्ट्रॉल इंडिया का चार्ट लगा रखा है और अगर बात करें इसकी सिग्नल्स की तो गाइस आपको ये वन डे कैंडल के साथ जो है अभी आपको ज़ीरो पॉइंट सिक्स एट परसेंट का शेयर में अप नजर आ रहा है, जो कि ये पिछले दिन बुलिश कैंडल काफ़ी बड़ा बनाया था और इसने आज का कैंडल बीरिश दिया है। काफ़ी गैप अप ओपनिंग के बाद शेयर में थोड़ी डाउन मिली है। तो जैसा कि मैंने आपको कुछ समय पहले ही भी इसमें आपको कंफर्मेशन क्लियर की थी कि अगर आप इस शेयर को बाई करते हैं तो इस शेयर प्राइस काफ़ी अच्छी आपको कम समय में रिटर्न्स प्रोवाइड करा सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको सिग्नल प्रोवाइड कराया था, इसके बाद आप वन वन हंड्रेड ट्वेंटी सेवन के बाद बाई करने की, उसके बाद शेयर प्राइस आप देख सकते हैं काफ़ी अप तक गया और इसने नज़दीकी हाई को भी ब्रेक करता हुआ नजर आया है आज के कैंडल के साथ। अगर देखें बात करेगा इस अगले दिन के कैंडल्स की तो अभी आपको बीरिश कैंडल दिख रहा है, लेकिन आपको इस शेयर में गैप अप ओपनिंग देखने को मिल रही है। फिलहाल अगर फिर से बीरिश कैंडल मिलता है तो आपका एक सपोर्ट ये जो कि अभी टारगेट मैंने आपको दिया था वन हंड्रेड थर्टी टू का, इसको अभी ये सपोर्ट बना सकता है। अगर बात करें अगले दिन के सिग्नल्स की तो ये सपोर्ट के बाद अगले दिन अगर वापस से बीरिश कैंडल के देता है तो आप इसे इग्नोर करें, लेकिन अगर बुलिश कैंडल सिग्नल्स मिलते हैं तो आप इस शेयर में इंटर एंट्री करें। अगर बात करें कंफर्मेशन के साथ बड़ी एंट्री की तो अगर आप थोड़े क्वांटिटी के साथ ही अगर आपको डाउट्स हो रही है तो आप थोड़ा क्वांटिटी के साथ इंटर करें और जैसे ही आपकी कंफर्मेशन जैसा कि ये जैसा कि एक गाइस 135 पे बन रही है एक टारगेट, जो कि अगर इसको ये ब्रेकआउट करता है तो आप इसमें और क्वांटिटी ऐड करें और एक बड़ी टारगेट का वेट करें, आपको काफ़ी अच्छी प्रॉफिट मिल सकती है। मैं आपको उसका टारगेट प्राइस भी कंफर्म करा देता हूँ, जो कि वन वीक के चार्ट पे मैं आपको कंफर्म कराऊंगा, जो कि आप देख सकते हैं शेयर प्राइस काफ़ी अप था, उसके बाद डाउन मिला था, रिवर्सल मिली थी, लेकिन उसको अभी अभी फिर से देख सकते हैं शेयर में डाउन के बाद रिवर्सल के साथ साथ अभी इसको ये ब्रेक कर रहा है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया 135 का एक टारगेट, जो कि अगर ये ब्रेक करता है तो अगले दिन आपको इसमें इंटर करने की एक कंफर्म सिग्नल मिल सकती है। तो गाइस अगले दिन आप इसे वेट करें, जैसा कि लगातार चला आ रहा है, मैंने आपको कंफर्म सिग्नल बताया था, उसी अनुसार अगले दिन अगर आप इसमें वेट करते हैं बुलिश कैंडल मिलता है तो एक बड़ी प्रॉफिट आप इसमें निकाल सकते हैं कम समय में, जो कि 140 की सेकंड टारगेट आपको यहाँ पे नज़र आ रही है। गाइस आप देख सकते हैं 140 की एक सेकंड टारगेट नजर आ रही है। अगर आप थोड़ा वेट करते हैं तो एक बड़ी प्रॉफिट निकाल सकते हैं। अगर बात करें इसके बाद के टारगेट की तो गाइस ये कम समय में बन रहे टारगेट्स है। अगर आप थोड़ा वेट करें शेयर में तो जैसा कि मैंने आपको बताया वेट करने के बाद एक बड़ी प्रॉफिट आपको मिल सकती है। वो गाइस आप देख सकते हैं, मैं आपको टारगेट कंफर्म कराऊं 149 की नजर आ रही है। गाइस आप एक अच्छी प्रॉफिट आप यहाँ पे निकाल सकते हैं। तो अगर थोड़ा वेट करें तो एक बड़ी प्रॉफिट आपके हाथ लग सकती है। चलिए नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं बिना देर के हुए।
तो मैं आपको पहले वन वीक का चार्ट नहीं गाइस बल्कि वन डे का चार्ट पे डिस्कस करूंगा। फिलहाल आप देख सकते हैं वन डे का चार्ट पे गाइस मैं आपको कंफर्म कराऊं कि शेयर प्राइस इसका काफ़ी अप था। इसने लगभग नज़दीकी हाई की बात करें तो 428 की बनाई थी, जो कि 2022 में ही इसने बनाया है। उसके बाद शेयर में लगातार गिरावट देखने को मिली और डाउन बनाते हुए गाइस आप यहाँ पे देख सकते हैं, जो कि इसने ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल 2023 के बाद इसने जो है ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल को जो बनाई वो काफ़ी बड़ी गैप डाउन ओपनिंग के साथ शेयर प्राइस और नीचे आया और 251 पे इसने reversal प्रोवाइड की। यानी कि इसने इस सपोर्ट को दो दो बार अचीव किया कंसोलिडेशन के साथ साथ और उसके बाद बड़ी reversal दी। तो जैसा कि आपको पता है कि कंसोलिडेशन के बाद शेयर अप या डाउन जाता है, तो इसमें अप के सिग्नल्स मिले हैं और साथ ही साथ यहाँ पे गैपिंग थी, तो गैप को फिल करने के लिए आप ये शेयर प्राइस ये काफ़ी ऊपर तक आया। और साथ ही साथ देख सकते हैं ये गैप के पास बन रहे जो टारगेट्स हैं इसको ये ब्रेक करता हुआ भी नजर आया था। लेकिन आज का कैंडल देखेगा तो आज का कैंडल आपको ये इसको जो है रेस्पेक्ट करता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पे टारगेट हिट करता हुआ और थोड़े समय के लिए बीरिश कैंडल नजर आ रहा है, जो कि टारगेट 296 पे बन रही है। तो अगर बात करें इसको breakout के बाद बन रहे टारगेट्स की, तो गाइस अगर ये अगले दिन breakout इसको करता है और बुलिश कैंडल देता है तो आप इस शेयर में इंटर करें, एक बड़ी प्रॉफिट आपको हाथ लग सकती है। अगर बात करें बियरिश कैंडल की, अगर थोड़े समय के लिए बियरिश कैंडल मिलता है और ये 285 का सपोर्ट ब्रेक डाउन करके आगे की ओर बढ़ता है तो आप इसे इग्नोर करें, लेकिन यहाँ से reversal मिलने के चांसेस आपको बेटर हैं, आप इसमें अपनी पोजीशन बना सकते हैं। चलिए गाइस मैं आपको इसका टारगेट कंफर्म कराऊं तो आप देख सकते हैं अगर इस शेयर में आप इंटर करते हैं तो आप टू टू थ्री डेज़ के अंदर ही आप 315 का टारगेट ले सकते हैं। एक बड़ी प्रॉफिट आपको यहाँ पे मिल सकती है। अगर मोर क्वांटिटी के साथ इस शेयर में इंटर करते हैं तो अच्छी प्रॉफिट आप बना सकते हैं। अगर बात करें इसके बाद के बाद बन रहे टारगेट्स की, तो गाइस कंफर्म सिग्नल अभी आपको price action बना रहा है, जो आपको अप के सिग्नल के साथ 338 के भी टारगेट आपको इसमें दिला सकता है, क्योंकि शेयर प्राइस काफ़ी समय के बाद डाउन आया है, उसके बाद reversal मिली है, तो आपको इसमें reversal के चांसेस के साथ बड़ी प्रॉफिट आपको मिल सकती है। मैं आपको थोड़ा वन वीक के चार्ट पे भी इसका कंफर्मेशन क्लियर करा दूं तो आप देख सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया काफ़ी नज़दीकी जो इसने 252 की सपोर्ट बनाई थी, सबसे नीचे की सपोर्ट अभी, उसके बाद इसने reversal दिया और टारगेट को हिट कर रहा है। और आपको वन वीक के कैंडल के साथ आप देख सकते हैं यहाँ पे बुलिश कैंडल भी दिख रही है। तो वैसे आपको थोड़ा वेट करना चाहिए, आपका जो है एक बड़ी बड़ी प्रॉफिट इंतजार कर रही है। आप इस शेयर को बाई करने के बाद थोड़ा वेट करें। चलिए नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं नेक्स्ट स्टॉक मैंने आपके सामने जो है आदित्य बिरला का लगा रखा है चार्ट, जो कि वन डे कैंडल के साथ मैं आपको इसका डिस्कस करूंगा। फर्स्ट आप देख सकते हैं ये गाइस नज़दीकी लो इसने जो बनाया है वो 286 की बनाई है, सॉरी गाइस 186 की बनाई है। उसके बाद इसमें reversal देखने को मिली, लगातार शेयर प्राइस काफ़ी अप तक गया, थोड़े समय के लिए डाउन मिले, फिर अप गया, फिर डाउन मिले, फिर अप गया। उसके बाद एक बड़ी reversal के साथ जैसा कि मैं आपको बताऊं अब जाने के बाद डाउन मिलते रहे हैं, उसी अनुसार आज आपको शेयर में काफ़ी बड़ी आपको गिरावट देखने को मिली है। तो जैसा कि अगर बात करें सिग्नल्स की तो reversal आपको मिलते रहे हैं और इसमें लगातार हायर हाई का ही फॉर्म नजर आ रहा है। आप जैसे देख सकते हैं सॉरी गाइस, शेयर में डाउन आया था, लेकिन वापस से जब रिवर्सल आने के बाद फिर से डाउन आया, लेकिन डाउन आने के बाद आप देखें तो ये पिछले सपोर्ट को अचीव नहीं किया, बल्कि उसके ऊपर से वापस से इसने रिवर्सल दिया। यानी कि जैसा कि मैंने आपको बताया लगातार इसमें हायर हाई के ही फॉर्म नजर आ रहे हैं। तो हो सकता है गाइस अगले दिन आपको बुलिश कैंडल के चांसेस मिल सकते हैं। तो गाइस जैसे ही बुलिश कैंडल के चांसेस मिले आप इस शेयर में इंटर करें। आपकी टारगेट मैं आपको बता दूं एक बड़ी प्रॉफिट आपको इसमें मिल सकती है, जो कि आपकी टारगेट एक गाइस ये हो सकती है। आज का जो है हाई प्राइस हो सकता है 219 की, और अगर ये इसे ब्रेक करता है तो आप इसमें और भी क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं। इसके लिए मैं आपको इसका सेकंड टारगेट बताऊं, अगर आप थोड़ा वेट करते हैं शेयर को और भी ऐड करने के बाद तो 226 की टारगेट आपको नज़र आ रही है। तो गाइस आप इसमें अच्छी प्रॉफिट निकाल सकते हैं। मैं आपको नज़दीकी हाई के साथ बन रहे एक टारगेट बताऊं, जो कि यहाँ पे मैंने आपका नज़दीकी हाई बताया था, ये आप देख सकते हैं 238 की आपकी एक टारगेट हो सकती है। तो गाइस शेयर प्राइस मैं आपको थोड़ा वन वीक के चार्ट पर लेकर चलूँ और कंफर्मेशन क्लियर करूँ तो जैसा कि आप देख सकते हैं शेयर प्राइस जो है इसने हाई बनाया था 358 की, उसके बाद शेयर में काफ़ी बड़ी गिरावट मिली थी। तो जैसा कि मैंने आपको नज़दीकी हाई बताया था 238 की, यहाँ तक भी ये शेयर प्राइस जा सकता है क्योंकि काफ़ी बड़ी गिरावट मिली है, तो रिवर्सल भी आपको देखने को मिल रहा है। आप कम समय में अच्छी प्रॉफिट निकाल सकते हैं गाइस। काफ़ी बड़ी रिवर्सल आपको यहाँ पे मिल रही है काफ़ी दिनों के बाद, तो शेयर प्राइस लगभग काफ़ी अब तक भी जाने के चांसेस हो सकते हैं। आप थोड़ा वेट करें शेयर में, आपको अगर जब बड़ी रिवर्सल मिले तभी आप एग्जिट करें, वरना आप इस शेयर में ऐड करें तो आप एक बड़ी प्रॉफिट निकाल सकते हैं। चलिए नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं बिना देर के हुए। तो गाइस जैसा कि आप जा सकते हैं मैंने आपके सामने जो है आर ई सी लिमिटेड का जो है चार्ट लगा रखा है। वन डे का कैंडल पे मैं आपको इसका डिस्कस करूँ कंफर्मेशन, तो आप देख सकते हैं अभी आपको यहाँ पे बीरिश कैंडल मिल रहा है, लेकिन आप यहाँ पे थोड़ा फोकस करें तो लगातार इसमें हायर हाई के सिनेरियो नजर आ रहे हैं और थोड़े समय के लिए अभी आपको कंसोलिडेशन भी नजर आ रहा है। तो मैं आपको थोड़ा वन वीक का चार्ट पर इसका कंफर्मेशन क्लियर करूँ तो आप देख सकते हैं वन वीक का चार्ट पे जो है अभी आपको यहाँ पे बुलिश कैंडल मिल रहा है, लेकिन इसके पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे एक डोजी टाइप आपको बियरिश कैंडल दिख रहा है। तो जैसा कि मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पे डोजी टाइप बियरिश कैंडल देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पे आप यहाँ थोड़ा फोकस करें तो आप देख सकते हैं कि 166 पे इसने जो है एक टारगेट को हिट किया है। तो गाइस यहाँ पे 166 पे इसने टारगेट को हिट किया है, जो कि काफ़ी पुराना हाई प्राइस था और उसने इसे हिट किया है और इसको ब्रेक करता हुआ अभी आज नजर आया। तो गाइस इसने हिट किया है तो उसके बाद आपको जैसा कि मैंने आपको पहले भी बता रखा है, आपको टारगेट हिट करने के बाद थोड़े रेस्पेक्ट देखने को मिलती है शेयर में, थोड़े आपको बीरिश कैंडल के चांसेस नजर आते हैं, उसके बाद आपको रिवर्सल मिलती है जैसा कि आज आपको मिला है। अगर बात करें सिग्नल्स की तो अगले अगले दिन अगर बुलिश कैंडल मिलता है तो आप इस शेयर में बेझिझक इंटर करें, क्योंकि काफ़ी दिन के बाद इसमें रिवर्सल आई है तो आपको इसमें एक बड़ी प्रॉफिट के भी चांसेस मिल सकते हैं। तो गाइस जैसा कि अगर बात करें टारगेट की, जिस अनुसार शेयर प्राइस चल रहा है उस अनुसार अगर बात करें इसके सिग्नल्स की, तो गाइस नेक्स्ट टारगेट आपको लगभग यहाँ पे 195 का भी नज़र आ रहे हैं। आपको गाइस यहाँ पे तक ये प्राइस जाते हुए एक बड़ी प्रॉफिट आप यहाँ पे निकाल सकते हैं। अगर बात करें इसके बाद ब्रेकआउट के बाद बन रहे टारगेट्स की, तो गाइस ये शेयर प्राइस आपको एक बड़ी प्रॉफिट भी दिला सकता है। शेयर को बाई करने के बाद आप थोड़ा वेट करें।
चलिए नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने आपके सामने जो है नेक्स्ट स्टॉक सीजी पावर का जो है लगा रखा है। अगर देखें इसका डायरेक्टली मैं आपको पहले वन डे के चार्ट पर कंफर्मेशन क्लियर करता हूँ। तो आप वन डे का चार्ट पे देख सकते हैं कि जो है इसने टारगेट नज़दीकी हाई 394 का बनाया था और इसको ये ब्रेक करके अभी निकला है और काफ़ी गैप अप भी शेयर में आज ओपनिंग देखने को मिली थी और शेयर प्राइस आपको बुलिश कैंडल ही देखने को मिल रहा है। जो कि अगर देखें तो ये 1.70% से आज शेयर में हाई रहा है और इसने रिवर्सल जो है 365 का जो है सपोर्ट लेकर किया है। तो एक बड़ी चांसेस भी मिल सकते हैं क्योंकि काफ़ी बड़ी हाई भी देखने को यहाँ पे मिल रही है, जो कि इसको ये ब्रेक करता हुआ नजर आ रहा है और शेयर प्राइस काफ़ी डाउन भी नहीं गया है, इसने तुरंत से ही रिवर्सल ली है। तो गाइस यहाँ पे आपके चांसेस क्लियर हो रहे हैं। अगर बात करें सिग्नल्स की तो लगातार सिग्नल्स में आपको यहाँ पे प्राइस एक्शन कंफर्म जो है आपको हायर हाई का सिनेरियो क्लियर कर रहा है और यहाँ पे अप के चांसेस भी दिखा रहा है। तो गाइज आपको इसमें एक बड़ी प्रॉफिट मिल सकती है। मैं आपको थोड़े समय के लिए वन वीक के चार्ट पे भी कंफर्मेशन क्लियर करता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं काफ़ी समय से शेयर जो है डाउन चल रहा था और उसके बाद जो है इसमें 2020 के बाद रिवर्सल जो मिली लगातार इसमें इसमें देख सकते हैं हायर हाई के ही सिनेरियो नज़र आते रहे हैं। तो गाइस ऐसा नहीं है कितने समय के बाद हाई गया है तो लगातार इसमें अब डाउन ट्रेंड नजर आएगा, ऐसा नहीं होता है। आपको थोड़े समय के लिए डाउन मिलेंगे, आपको कंफर्म सिग्नल मिल जाएगा, उसके बाद ही थोड़े समय के आपको इसमें डाउन देखने को मिल सकते हैं। लेकिन अभी आपको ये हाई का फॉर्म नज़र आ रहा है और यहाँ से डाउन के सिग्नल मिले थे, लेकिन यहाँ से फिर से आपको बेटर रिवर्सल मिल रही है, अप के सिग्नल मिले हैं, तो आपको इसमें कम समय के अंदर ही बेटर टारगेट मिल सकते हैं, आपका इसमें अच्छी प्रॉफिट बना सकते हैं। अगर बात करें टारगेट की तो मैं आपको इसका टारगेट भी कंफर्म कराऊं। जिस अनुसार ये शेयर प्राइस चल रहा है और छोटी रिवर्सल के बाद बड़ी टारगेट दे रही है, उसी अनुसार मैं आपको कंफर्म कराऊं छोटी टारगेट सॉरी छोटी रिवर्सल के बाद बड़ी टारगेट की। तो जैसे कि देख सकते हैं नज़दीकी टारगेट आपके सामने टू फोर हंड्रेड सिक्सटी की भी हो सकती है। अगर बात करें इसके बाद बन रहे breakout की, तो गाइस यहाँ पे आपको थोड़े समय के लिए कंसोलिडेशन भी देखने को मिले, शेयर में थोड़ी आपको डाउन भी देखने को मिल सकती है, तो आपको पैनिक नहीं होना है, थोड़ा वेट करें, बड़ी रिवर्सल है, आपको थोड़े समय के लिए शेयर में डाउन तो देखने को मिलेगा ही, उसके बाद आपको वापस से बड़ी के चांसेस फिर से आपको टारगेट हिट करता हुआ नजर आ सकता है। वापस से जैसे कि मैंने आपको बताया पहले, थोड़े समय पहले 460 की टारगेट, अगर ये इसको ब्रेक करता हुआ आगे बढ़ता है तो आपको लगभग गाइस 520 तक भी ये टारगेट जा सकता है। तो गाइस आप इसमें अच्छी प्रॉफिट निकाल सकते हैं, आप थोड़ा इस शेयर में वेट करें। जैसा कि मैंने आपको बताया सारे शेयर कंफर्मेशन क्लियर की, जैसा अगर आप शेयर को बाई करते हैं तो गाइस बाई करने में अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो आप हमें कमेंट करें। बिना एनालाइज गाइस आप बिना अपनी कंफर्मेशन के इस शेयर को बाई ना करें, ज़्यादा बेटर होगा। अगर आपको प्रॉब्लम हो तो जैसा कि मैंने आपको बताया आप हमें कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो इस तरह के वीडियोज़ मैं आपके लिए हमेशा लेकर आता रहता हूँ। इसी तरह के नए नोटिफिकेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें। Thanks guys.